दोस्तों, अभी तक आपने UP Pariksha एप को इंस्टॉल नहीं किया तो इंस्टॉल कीजिए, क्योंकि यहाँ RPF, एसआई और कांस्टेबल की ऑनलाइन टेस्ट सीरीज चलाई जाती है। और फ्रेंड्स, आप अगर इस ऐप को इंस्टॉल करते हो तो आपको यूपी पुलिस के सिपाही भर्ती के लिए निःशुल्क तैयारी करवाई जाती है और आप यहाँ यूपी टीईटी की तैयारी निःशुल्क कर सकते हैं फ्रेंड्स। और अब आप बाय करना चाहते हो फ्रेंड्स, तो बाय करने के बाद अगर इस कूपन कोड का यूज़ करते हो तो फ्रेंड्स आपको यहाँ फिफ्टी परसेंट का डिस्काउंट देखने को मिल जाएगा। जी हाँ फ्रेंड्स, बिहार SSC exam 2018 से रिलेटेड बहुत ही बड़ी बिग अपडेट निकल के आ रही है फ्रेंड्स की हमारी आवाज़ बनी हिंदुस्तान और प्रभात की आवाज़ दोनों शिफ्टों का पेपर हुआ है लीक। बिहार SSC के परीक्षार्थी जरूर देखें इस वीडियो को। जी हाँ दोस्तों, जो आपके हिंदुस्तान और प्रभात ने खबर छापी है बिहार SSC के बारे में फ्रेंड्स, वो क्या बताया इन्होंने, बहुत सारे लड़के ने अभी तक न्यूज़ पढ़ लिया होगा, लेकिन फ्रेंड्स उसमें कुछ ऐसी ऐसी कमियाँ जो है बताई गई है जो कि वो सीधा बिहार SSC अपने पलड़े को झाड़ रही है कि उनकी कोई गलती नहीं है। तो चलिए फ्रेंड्स, आप सभी को लेकर चलते हैं उनके रिपोर्ट के ऊपर। जी हाँ दोस्तों, जैसा कि यहाँ देख पा रहे हैं हिंदुस्तान खबर ने छापा है बीपी बी BSSC परीक्षा के प्रश्न पत्र फिर लीक। और फ्रेंड्स यहाँ प्रभात खबर ने यहाँ छापी है फ्रेंड्स पूरे से यहाँ से अच्छे से कि बीएसएससी इंटर स्तरीय परीक्षा का पर्चा लीक, जांच का आदेश। जी हाँ फ्रेंड्स, सबसे बड़ी तो हमारे लोग के लिए ये जीत है कि जो जांच का आदेश है वो हो गया है। लेकिन फ्रेंड्स देखो, वीडियो में आगे बढ़ने से पहले अगर आपने अभी तक मुझे Unacademy पे फॉलो नहीं किया है तो लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन, वहाँ से मुझे फॉलो कर सकते हैं, या सिंपली आप गूगल प्ले स्टोर से इंस्टॉल करके रत्नेश्वर कुमार लिख करके फ्रेंड्स वहाँ मुझे फॉलो कर सकते हैं। और फ्रेंड्स यहाँ पर बहुत ही अच्छे अच्छे कोर्स जो है अवेलेबल है, जो कि आपकी तैयारी करने में बहुत ही मदद करेंगे। हजारों की संख्या में यहाँ विद्यार्थी जो है फ्री ऑफ कॉस्ट घर बैठे अपनी तैयारी करते हैं। तो चलिए फ्रेंड्स, सबसे पहले बात करते हैं हिंदुस्तान खबर ने जो बिहार SSC की परीक्षा के लिए छापी है वो क्या छापा है उसे देख लेते हैं। फ्रेंड्स यहाँ बताया जा रहा है फ्रेंड्स की जो पटना से यह न्यूज निकल के आ रही है, बिहार कर्मचारी चयन आयोग BSSC के प्रथम इंटर स्तरीय संयुक्त प्रारंभिक परीक्षा का जो प्रश्न पत्र था फ्रेंड्स, पटना और कुछ जिलों में लीक होने की चर्चा है। शाम चार बजे दूसरी पाली की परीक्षा खत्म हुई, तब तक मोबाइल पर प्रश्न पत्र वायरल होने लगे। फ्रेंड देखो फ्रेंड, जो शिफ्ट वन की थी हम लोगों ने आपको तकरीबन एक से दो बजे के आसपास जो था बता दिया था कि जो पेपर था वो वायरल हो गया है। और फ्रेंड जो शिफ्ट टू की भी थी वो भी पेपर जो है शाम को चार बजे के बाद जो है वायरल हो गया। फ्रेंड्स देखो, उसके बाद इसमें कहा जा रहा है कि इस बार परीक्षा केंद्र के अंदर मोबाइल व अन्य इलेक्ट्रॉनिक गैजेट ले जाने की मनाही थी। ओ एम आर सीट के साथ साथ परीक्षार्थी से प्रश्न पत्र भी लिए लिया गया था। ऐसे स्थिति में ऐसे में प्रश्न पत्र वायरल होने को लेकर तरह तरह की शंकाएं जताई जा रही है। जनवरी 2017 में भी इस प्रश्न पत्र के लीक हुआ था, जिसके बाद परीक्षा रद्द कर दिया गया था। बिहार SSC के चेयरमैन संजीव कुमार सिन्हा ने कहा कि प्रश्न पत्र वायरल होने की जानकारी उन्हें भी मिली है, लेकिन अभी उसका वेरिफिकेशन नहीं हो पाया है। वायरल प्रश्न पत्र में प्रथम इंटर स्तरीय परीक्षा का ही है। देखो फ्रेंड्स, जैसा कि हम लोग ने बताया तो बहुत सारे लोगों ने बोला कि ये झूठ मूठ का फालतू कोई आ, कहीं और का क्वेश्चन था, लेकिन उन्होंने खुद जो सचिव है बिहार SSC को उन्होंने खुद बता दिया है कि ये पेपर उसी का है। यह तय होने के बाद भी आगे की कार्रवाई की जाएगी। उस सेंटर को चिन्हित किया गया है जहां उस प्रश्न पत्र को फोटो खींचा गया है और चेयरमैन के अनुसार प्रश्न पत्र की फोटो भी ली गई है और उसे परीक्षा खत्म होने के बाद प्रसारित किया गया होगा। देखो फ्रेंड्स, इन्होंने कहा कि परीक्षा के बाद जो है प्रसारित किया होगा, लेकिन मैं ऐसा कहता हूँ अगर चेयरमैन कह रहे हैं कि परीक्षा के बाद, अगर मैं ऐसा कह दूँ कि वो जो है पेपर आपके परीक्षा से पहले उन लोगों को दिया गया होगा जिन्होंने अपने पैसे पे नौकरी को खरीदा होगा और फ्रेंड्स उन्होंने बाद में जो है बाद में जाकर वायरल कर दिया होगा, क्योंकि सभी केंद्रों में जैमर लगे थे, कहीं भी मोबाइल नेटवर्क काम नहीं कर रहा था। आयोग के सचिव योगेंद्र राम ने बताया कि परीक्षा समाप्त होने के बाद व्हाट्सएप पर प्रश्न पत्र लीक होने के मामला सामने आ, आ रहा है। सभी डीएम को आदेश दिया गया कि पूरे मामले की जांच का आयोग को भेजे। ये भी कहा गया है कि इसमें जांच की जाए कि वायरल हुए प्रश्न पत्र इंटर स्तरीय परीक्षा की है या नहीं। अब फिर देखो, इन्होंने खुद भी कह दिया है कि परीक्षा पत्र प्रश्न है या नहीं, अभी भी इनको डाउट हो रहा है। अरे भाई, जिन्होंने एग्जाम दिया उनको पता है कि कौन से पेपर आए थे और किस तरह की आई थी। पूरी जांच रिपोर्ट आने के बाद ही अगली कार्रवाई की जाएगी। और फ्रेंड्स यहाँ बताया जा रहा है फ्रेंड्स कि प्रश्न पत्र लेकर अभ्यर्थी भागा। पटना के पुनाईचक स्थित राम लखन सिंह यादव स्कूल में पहली पाली की परीक्षा खत्म होने के बाद परीक्षार्थी संजू उरांव प्रश्न पत्र लेकर भाग गया। उसकी शिकायत मजिस्ट्रेट नीरा कुमारी ने शास्त्री नगर थाने में दर्ज कराई है। थाना प्रभारी निहार भूषण ने बताया कि देर शाम मजिस्ट्रेट ने इसकी लिखित शिकायत की है। उसके बाद फ्रेंड्स यहाँ तीन मुन्ना भाई भी गिरफ्तार हुए हैं। प्रथम इंटर स्तरीय संयुक्त परीक्षा के प्रथम दिन शनिवार को पचास फीसदी परीक्षार्थी भी शामिल हुए। छः लाख बावन हजार के प्रश्न पत्र निर्गत किए गए थे, लेकिन करीब तीन लाख शामिल हो गए। दूसरे दूसरे के बाद परीक्षा दे रहे दे रहे तीन के अलावा पाँच को गिरफ्तार किया गया, जबकि सात के खिलाफ एफआईआर जो है वहाँ दर्ज करवाया गया है। और फ्रेंड्स जैसा कि आप इस पिक में देख सकते हो किस तरह से यहाँ जो है चेकिंग कराए जा रहे थे फ्रेंड्स। और देखो फ्रेंड्स यहाँ पर आपको जो प्रभात खबर बता रही है, प्रभात खबर ने क्या बताया है कि प्रश्न पत्र पे कई लोगों का मोबाइल पर वायरल हुआ है। बिहार SSC इंटर स्तरीय परीक्षा का पर्चा लिख जांच का आदेश। यहाँ पर फ्रेंड्स इन्होंने यही बताया कि जो जांच का पर्चा है, जांच के लिए जो कमेटी है वो बैठा दी गई है। राज्य में बिहार SSC के इंटर स्तरीय प्रश्न पत्र की पर्चा लीक होने की खबर है। प्रश्न पत्र में कई लोगों के मोबाइल पर वायरल हुआ है, इसकी सूचना आयोग को भी मिली है। आयोग उक्त मामले को नोडल ऑफिसर में जांच की बात कही है। औरंगाबाद में एक छात्र के द्वारा बुकलेट लेकर भागे जाने की बात सामने आई है। अब देखो फ्रेंड्स, इन्होंने प्रभात खबर ने छापा है कि औरंगाबाद में ये पेपर जो है लेकर के भागे गए हैं, लेकिन फ्रेंड्स यहाँ हिंदुस्तान बता रहा है फ्रेंड्स कि जो पटना में कहीं था, जो कि फ्रेंड्स पटना के एक लड़का जो था वो जो है वो पर्चा लेकर के भाग गया था फ्रेंड्स। जैसे कि मैंने अब यहाँ कुछ पढ़ा था, देखो यहाँ फ्रेंड्स प्रश्न पत्र लेकर अभ्यर्थी भागा पटना के पुनाईचक स्थित राम लखन सिंह यादव। अब बताओ फ्रेंड्स हिंदुस्तान सही है या प्रभात, ये दोनों खुद ही डिसाइड नहीं कर पा रहे हैं फ्रेंड्स। उसके बाद देखो आगे जो बताया जा रहा है फ्रेंड्स कि जो आयोग के सचिव जो है योगेंद्र राम के अनुसार संभव है कि उक्त छात्र के द्वारा मोबाइल पर फोटो खींचकर उसे वायरल किया गया है, उसकी जाँच चल रही है। हालांकि उन्होंने परीक्षा स्थगित करने या आगे परीक्षा नहीं जाने की किसी बात से इनकार किया। उन्होंने कहा कि इसका परीक्षा पर कोई प्रभाव नहीं पड़ेगा। ज्ञात है कि बिहार SSC में परीक्षा 8 से 10 सितंबर तक ले जानी है। और फ्रेंड्स बताओ इन्होंने पेपर को इस तरह वायरल किया है, इन्होंने बोलना है कि एग्जाम के बाद जो है आपका पेपर वायरल हुआ है, लेकिन फ्रेंड्स अगर हम कहें कि एग्जाम से पहले ही जो पेपर था वो बांट दिया गया था सभी को जिन्होंने पैसा दिया होगा। और फ्रेंड्स बताओ ये इस तरह से जो कदाचार करते पकड़े गए हैं अभ्यर्थी, जो पेपर पूरी तरह से वायरल कर दिए गए फ्रेंड्स, और कदाचार में गिरफ्तार अभ्यर्थियों पर एफआईआर भी करवाई गई है। डीएम ने बताया ये अफवाह है, अगर अफवाह है तो पेपर बाहर कैसे आया डीएम साहब आप ही बता दो मुझे। जी हाँ दोस्तों, अगर आपने अगर बिहार SSC का एग्जाम देना है या दे चुके हो तो फ्रेंड्स इस वीडियो को ज़रूर सपोर्ट करो फ्रेंड्स, इस वीडियो को लाइक करो और अपने दोस्तों के साथ Share करो ताकि मुझे पता चल सके कि कितने लोग हमारे साथ हैं बिहार SSC के इस धांधली के खिलाफ की पेपर जो है एग्जामिनेशन से पहले ही जो है वायरल हो जा रहे हैं। मिलते हैं फ्रेंड्स आप सभी से अगली वीडियो में, लेकिन अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ ही साथ बेल आइकन को दबा लीजिए कि बिहार SSC की हर एक छोटी बड़ी खबर जो है आप सभी साथ Share कर सके। मिलते हैं फ्रेंड्स आप सभी से अगली वीडियो में।